नमस्कार, एक बार पुनः आप सभी का हमारे YouTube channel Bisht coaching centre के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर हार्दिक स्वागत और अभिनंदन। जैसे कि मित्रों यहाँ पे देख सकते हैं, आज जिला शिक्षा अधिकारी प्रारंभिक शिक्षा उत्तरकाशी की ओर से एक लेटर जारी हुआ है। यहाँ पे देख सकते हैं प्रारंभिक शिक्षा उत्तराखंड देहरादून यहाँ पे दिया हुआ है। विषय जो है सहायक अध्यापक प्राथमिक के पद पर नियुक्ति हेतु तृतीय चरण की अर्ह अभ्यर्थियों की सूची स्कूल एजुकेशन की वेबसाइट पर अपलोड करने के संबंध में, यानी जो तृतीय सूची है उत्तरकाशी डिस्ट्रिक्ट की प्राइमरी की तृतीय सूची अपलोड कर दी गई है। तो यहाँ पे इसके बाबत ये लेटर आया हुआ है और यहाँ पे साफ साफ निर्देश दिए हैं कि उपर्युक्त विषयक इस कार्यालय द्वारा विज्ञप्ति संख्या ये दे रखी है दिनांक उनतीस ग्यारह दो हज़ार बीस के द्वारा सहायक अध्यापक प्राथमिक के पदों पर आवेदन आमंत्रित किए गए थे, जिसके क्रम में तृतीय चरण की काउंसलिंग यानी तृतीय काउंसलिंग जो है इकतीस बार दो हज़ार इक्कीस यानी इकतीस दिसंबर दो हज़ार इक्कीस को होगी, यानी थर्टी फर्स्ट के दिन, यानी इस साल के लास्ट डे को आपकी काउंसलिंग रखी गई है। ठीक है, तो अतः अर्ह अभ्यर्थियों को तृतीय चरण के काउंसलिंग हेतु सूची महोदय की सेवा में इस निवेदन के साथ प्रेषित की जा रही है कि सूची विभागीय वेबसाइट पर अपलोड करने का कष्ट करेंगे। ये यहाँ पे दिए दिया गया है और आपको मैंने बता दिया कि इकतीस तारीख को आपको इकतीस दिसंबर को आपको प्रातः ग्यारह बजे विज्ञान और विज्ञानेतर वर्ग यानी दोनों वर्गों के अभ्यर्थियों को जाना है। यहाँ पे ग्यारह बजे पहुँचना है। समस्त शैक्षिक एवं प्रशिक्षण प्रमाण पत्रों की प्रमाण पत्रों सहित राज यहाँ पे दिया है रा आ की ई का उत्तरकाशी के सभागार में उपस्थित होना सुनिश्चित करें। अर्ह अभ्यर्थियों की सूची स्कूल एजुकेशन की साइट पर अपलोड है। तो उस सूची को मैं दिखाऊंगा कि उसमें कितने D.El.Ed वालों का सिलेक्शन हुआ है और B.Ed वालों का सिलेक्शन हुआ है। तो देख सकते हैं यहाँ पे लिस्ट। तो यहाँ पे पहली लिस्ट की बात की जाए तो यहाँ पे देख सकते हैं पहली लिस्ट में यहाँ पे जो है D.El.Ed चार वर्षीय B.Ed और B.Ed अभ्यर्थियों का यहाँ पे दे रखा है। तो यहाँ पे D.El.Ed वाले अभ्यर्थियों को लिया गया है, द्विवर्षीय D.El.Ed वालों को, और UTET इनका यहाँ पे देख सकते हैं कॉलम में यू टेट के मार्क्स और सी टेट के मार्क्स। और यहाँ पे मोनिका बोहरा, तनुजा शर्मा और मीनाक्षी चौहान, वंदना राणा, पूजा उप्रेती, गौरव कुमार, अर्पित कुमार, ये जर्नल इंग्लिश और मैथ्स, जर्नल मैथ्स का है। और यहाँ पे देख सकते हैं जर्नल मैथमेटिक्स, ये फीमेल के लिए है और ये मेल के लिए, ठीक है। तो यहाँ पे कितनी गई हुई है मेरिट देख सकते हैं यहाँ पे अस्सी, यहाँ पे देख सकते हैं एट्टी पॉइंट टू सिक्स से डाउन हो रखी है सेवेंटी नाइन पॉइंट थ्री तक। और जनरल मेल में जो है मैथमेटिक्स में इक्यासी दशमलव आठ से इक्यासी दशमलव पाँच तक आई हुई है, देख सकते हैं यहाँ पे। और ये कॉलम पूरा गुणांकों का है, तो यहाँ पे देख सकते हैं वहीं मैथमेटिक्स जर्नल बॉयज़ में आपको मैंने बताया था कि 81.83 से स्टार्ट हुआ है डाउन होना तो 80 यहाँ पे देख सकते हैं 81.24 और यहाँ पे लास्ट जो गया है 79.3 तो 81.3 से 79.3 तक मेरिट डाउन हो रखी है, यहाँ पे देख सकते हैं आप। और यहाँ पे वहीं बात करूँ मैं एससी मैथमेटिक्स की तो एससी मैथमेटिक्स में देख सकते हैं आप यहाँ पे ये एससी मैथमेटिक्स का दिया हुआ है यहाँ पे। तो यहाँ पे देख सकते हैं, इसमें गई है सेवेंटी थ्री पॉइंट थ्री और सेवेंटी टू पॉइंट सिक्स और यहाँ पे ओबीसी मैथमेटिक्स का seventy eight point three nine और यहाँ पे बात की जाए ओबीसी मैथमेटिक्स का ज़ीरो सीट वैकेंट है, यहाँ पे कोई भी पद खाली नहीं है, कोई भी पद वैकेंट नहीं है ओबीसी मैथमेटिक्स के लिए, ठीक है। तो एसटी मैथमेटिक्स फीमेल में यहाँ पे बात करूँ तो seventy two point two nine और एसटी जनरल मेल की बात करूँ तो यहाँ पे सेवेंटी नाइन पॉइंट वन। तो यहाँ पे लिखा गया है, अर्ह अभ्यर्थियों में से यदि किसी अभ्यर्थी के गुणांक अधिक हो तो वो भी काउंसलिंग में प्रतिभाग करें, ऐसी दशा में उच्च गुणांक वाले अभ्यर्थियों का चयन कर लिया जाएगा, ठीक है। तो उच्च गुणांक यदि जो लिस्ट में दे रखे हैं ये गुणांक, इनसे अगर ज़्यादा आपके गुणांक बन रहे तो आप भी इसमें प्रतिभाग कर सकते हैं। अगर आपका नाम नहीं भी आया है लिस्ट में तो आप तब भी प्रतिभाग कर सकते हैं अपने गुणांकों के आधार पर, ठीक है। चलेगा इस देखते हैं, अभी तक D.El.Ed वालों की बात हो रही थी, अब यहाँ पे कुछ B.Ed कैंडिडेट्स का नाम आ रहा है, देख सकते हैं यहाँ पे B.Ed math B.Ed mathematics female के लिए। तो यहाँ पे देखा जा सकता है फिफ्टी सिक्स पॉइंट सेवन गई हुई है। और ये जो B.Ed ईयर है इनका, B.Ed का ईयर यहाँ पे मैं बात करूँ तो 2007 वाले का सिलेक्शन हुआ 2007, 2007, 2007। और यहाँ पे गुणांक की बात की जाए तो 56, 54 और 53, और यहाँ पे बात की जाए तो 53.3 तक यहाँ पे सिलेक्शन हो रखा है, ठीक है, डी B.Ed कैंडिडेट्स का। तो यहाँ पे देख सकते हैं, तो ये लिस्ट B.Ed कैंडिडेट की थी। यहाँ पे दिया गया है विज्ञान व, विज्ञान गणित वर्ग में अभ्यर्थी न मिलने पर B.Ed विज्ञान वर्ग गणित से वरीयता व ज्येष्ठता के अनुसार चयनित किया गया। तो यहाँ पे D.El.Ed में ये कैंडिडेट नहीं मिल पाए विज्ञान गणित और अभ्यर्थी, तो वहाँ पे सीटें खाली बच रही थी, तो वहाँ D.El.Ed वालों की जगह पे B.Ed कैंडिडेट रख रख दिए गए। तो सबसे पहले D.El.Ed वालों को लिया जाना था भर्ती में, तो D.El.Ed वाले अब कंप्लीट हो चुके हैं लगभग लगभग, तो यहाँ पे इसलिए अब B.Ed वालों को लिया जा रहा है। तो पहले ये था कि जो पद बच रहे थे विज्ञान वर्ग में गणित गणित और इन जेड बी सी के, तो उनको क्या करा करा जा रहा था कि B.Ed आर्ट वालों को दिया जा रहा था। तो यहाँ पे थोड़ा सा अभी संशोधन आया था बीच में, तो वहाँ पे ये कहा गया कि अभ्यर्थियों ने भी वहाँ पे विरोध किया था कि बी जबकि गणित और विज्ञान वर्ग में विज्ञान विज्ञान वर्ग में जबकि कैंडिडेटों की बहुत ज़्यादा भीड़ है, तो इसलिए वो विज्ञान वर्ग के पद विज्ञान वालों को ही दे दिए जाए, तो इसलिए B.Ed विज्ञान वर्ग के गणित वालों को यहाँ पे वरीयता के अनुसार सूची में चयनित कर दिए गए, ठीक है। तो यहाँ पे कोई दो राय नहीं होनी चाहिए इसमें, ये इसके लिए नोटिफिकेशन भी निकाला हुआ था।
गवर्नमेंट की ओर से नोटिफिकेशन जारी किया गया था कि उसमें थोड़ा सा दिक्कत आ रही थी जेडबीसी वालों की और ये विज्ञान वर्ग में मैथ्स वालों की। तो D.El.Ed में कैंडिडेट ना मिलने की वजह से B.Ed में आर्ट साइड वालों को रखा जा रहा था तो, तो वहाँ पे विरोध हो गया था इसका। तो इसलिए ये विज्ञान वर्ग से ही लिया जा रहा है अब B.Ed को, ठीक है? तो यहाँ पे इनके लिए खुशखबरी है मैथ्स वालों के लिए। तो देख सकते हैं 2008 वालों का सिलेक्शन हुआ है 56.75 में। यहाँ पे देख सकते हैं B.Ed कैंडिडेट्स का मैथ्स में, फीमेल में है। और वहीं बात की जाए B.Ed मैथमेटिक्स जनरल यानी बॉयज़ के लिए, B Ed S C maths general general में से यानी बॉयज़ के लिए होगा यहाँ पे। और B Ed S C candidate के लिए है मैथमेटिक्स से, B Ed B Ed candidates के लिए है। और B.Ed में जो एससी कैटेगरी से आते हैं शेड्यूल कास्ट से, उन कैंडिडेट्स के लिए मैथमेटिक्स विषय में। जनरल का मतलब यहाँ पे ये फीमेल का मतलब महिला से हो गया, जो यहाँ पे जनरल का मतलब बॉयज़ से हो गया, ठीक है। तो जनरल बॉयज़ ना कर बोल करके इसको एससी बॉयज़ की मैथमेटिक्स में बोलेंगे। तो 2007, 2007, 2007, 7 और यहाँ पे गुणांक देख सकते हैं छप्पन दशमलव एक, चौवन दशमलव सात, तिरपन दशमलव चार, तिरपन दशमलव दो। तो इस तरीके से यहाँ पे सिलेक्शन हुआ है। और यहाँ पे देख सकते हैं विज्ञान, विज्ञान गणित वर्ग में अभ्यर्थी न मिलने पर B.Ed विज्ञान वर्ग गणित में वरीयता के अनुसार चयनित अभ्यर्थी हैं, ठीक है। तो देख सकते हैं ये विज्ञान वर्ग में अभ्यर्थी D.El.Ed में नहीं मिले तो वहाँ कंप्लीट हो गए हैं, तो इसलिए अब B.Ed से लिए जा रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पे बात की जाए B Ed E W S mathematics की, तो यहाँ पे मैं थोड़ा सा जूम कर देता हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हैं B Ed E W S में यहाँ पे जर्नल यानी बॉयज़ के लिए मैथमेटिक्स में 2007, 2007, 2007, तो ई डब्ल्यू एस में भी देख सकते हैं 2007 ही रन कर रहा है यहाँ पे। और गुणांक देखा जा सकता है यहाँ पे 66, 64, 63 इस तरीके से चयन हो रखा है यहाँ पे। और उच्च गुणांक वाले अपना अभ्यर्थन के लिए ये काउंसलिंग में प्रतिभाग कर सकते हैं, ये हर पेज में लिखा गया है। तो आप अगर आपके गुणांक इनसे ज़्यादा हो रहे हैं तो आप जा सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे बात की जाए तो B.Ed साइंस, साइंस वालों की, तो साइंस जनरल फीमेल में, जनरल कैटेगरी में फीमेल में, तो यहाँ पे 2006, 2006, 2006, 2006, 2006 वालों का सिलेक्शन हुआ है। और, और गुणांक की बात की जाए तो यहाँ पे 62.2 से लेकर 58 और 58.7। और इधर B.Ed साइंस की अगर बात करें तो जनरल कैटेगरी में तो बॉयज़ के लिए तो यहाँ पे 2006 वालों के दो कैंडिडेट का सिलेक्शन यहाँ पे इस लिस्ट में हुआ है। और 60 गुणांक है इनके 62.9 और 62.6, ठीक। तो चलिए यहाँ पे देखते हैं अगली लिस्ट इसी में है, साइंस में ही, जनरल बॉयज़ के लिए साइंस में। तो यहाँ पे देख सकते हैं ये D.El.Ed कैंडिडेट्स का है, सॉरी B.Ed कैंडिडेट्स का है। तो 2006, 2006, 2006, 2006 सारे कैंडिडेट 2006 के सेलेक्ट हुए हैं। तो पिछली लिस्ट में भी दो कैंडिडेट 2006 के ही थे, यहाँ पे देख सकते हैं आप।
B.Ed science general, ठीक है। तो इनका ही नाम बता रहा हूँ मैं, दो कैंडिडेट यहाँ थे दो हज़ार छः वाले और यहाँ पे आप देख सकते हैं 2006 वाले कैंडिडेट हैं। वहीं पे बात की जाए तो यहाँ पे साइंस ग्रुप में ही देख सकते हैं, यहाँ पे मेरिट गई हुई है। यहाँ पे जो है 2006 2006 वालों का ही सिलेक्शन हो रहा है और मेरिट आप देख सकते हैं यहाँ पे लास्ट गई हुई है 53.7। और यहाँ पे बात की जाए B.Ed साइंस फीमेल की, एससी में फीमेल की, तो यहाँ पे मेरिट गई हुई है लास्ट 54। तो देख सकते हैं यहाँ पे 54 गया हुआ है, यहाँ पे 54। और ये 2007 वालों का सिलेक्शन हो रखा है। यहाँ पे B.Ed साइंस की जनरल यानी बॉयज़ की एससी कैटेगरी में, और जनरल जनरल मतलब बी ये बॉयज़ की बॉयज़ की लिस्ट है एससी कैटेगरी में और B.Ed साइंस की। तो यहाँ पे देख सकते हैं एक कैंडिडेट का सिलेक्शन हुआ 2007, छप्पन है इनका गुणांक। और यहीं पे बात की जाए इसी लिस्ट में एससी कैटेगरी में बॉयज़ की, तो यहाँ पे 2007 वालों का सिलेक्शन हो रखा है। और यहाँ पे जो लास्ट मेरिट गई है 51 गई हुई है, देख सकते हैं। और अगली लिस्ट में यहाँ पे भी B.Ed वालों का कैंडिडेट का सिलेक्शन रखा है, देख सकते हैं यहाँ पे B.Ed यानी B.Ed साइंस ओबीसी जनरल में देख सकते हैं 53 और 53 वालों का सिलेक्शन हुआ है। और देख सकते हैं सन यहाँ पे 2006 वाले हैं और यहाँ पे 2007 B.Ed science EWS female, EWS यानी फीमेल में 2007 गई हुई है और चौंसठ मेरिट गई हुई है। और B.Ed साइंस, B.Ed साइंस यहाँ पे एसटी फीमेल में ज़ीरो सीट वैकेंट हैं साइंस में एससी एससी फीमेल के लिए, ठीक है। और वहीं बात की जाए यहाँ पे एक कैंडिडेट यहाँ पे B.Ed साइंस एसटी कैटेगरी में जनरल यानी बॉयज़ है, 2009 वाले का सिलेक्शन हो रखा है एसटी कैटेगरी में और यहाँ पे गुणांक है 60.6, ठीक है। तो P H female zero seat vacant है, यहाँ पे देख सकते हैं B.Ed साइंस के लिए पी एच यानी P H female physical handicap female के लिए कोई भी सीट वैकेंट नहीं है यहाँ पे, ठीक है। तो वहीं बात करें आप द्विवर्षीय D.El.Ed की, तो D.El.Ed में यहाँ पे फिर से विज्ञान वर्ग अदर ग्रुप में यानी अदर साइंसेज में देख सकते हैं यहाँ पे, यहाँ पे दे रखा है जनरल साइंस अदर फीमेल में, तो 79 79 गई हुई है। और D.El.Ed कैंडिडेट्स की बात हो रही है यहाँ पे जनरल साइंस अदर जनरल में यहाँ पे 79 लास्ट गई हुई है। और यहाँ पे अदर साइंस की बात करूँ मैं एससी कैटेगरी में फीमेल की, तो यहाँ पे 60 देख सकते हैं आप। और यहाँ पे एससी कैटेगरी में ही एससी कैटेगरी में अदर साइंस में जनरल यानी बॉयज़ की लास्ट जो गई हुई है सिक्सटी थ्री और फ़र्स्ट जो फ़र्स्ट कैंडिडेट है वो सेवेंटी सिक्स वाला है, ठीक है। और ओबीसी अदर साइंस फीमेल की बात करें तो यहाँ पे सेवेंटी नाइन गई हुई है और अगर अदर साइंस में यानी ओबीसी की बात करें तो ज़ीरो सीट वैकेंट है, कोई भी सीट वैकेंट नहीं है ओ बी ओबीसी के लिए अदर साइंस में भी, ठीक है। तो E W S other science की बात की जाए जनरल बॉयज़ के बॉयज़ के लिए मतलब ई डब्ल्यू एस में तो सेवेंटी नाइन गई हुई है, ठीक है। तो ये D.El.Ed वालों की लिस्ट है, यहाँ पे एक कैंडिडेट और देख सकते हैं, यहाँ पे सेवेंटी गई हुई है इसी सब्जेक्ट ई डब्ल्यू एस में ही, और ई डब्ल्यू एस फीमेल में सिक्सटी टू गई हुई है, ठीक है। तो अगर बात करें यहाँ पे हिंदी जनरल कैटेगरी की तो यहाँ पे सेवेंटी टू गई हुई है लास्ट, ठीक है, और सेवेंटी फोर से स्टार्ट हुई है। और हिंदी जनरल फीमेल में सेवेंटी टू सेवेंटी टू और यहाँ पे बात की जाए हिंदी एससी फीमेल में तो फीमेल में यहाँ पे फिफ्टी नाइन गई हुई है और यहाँ पे देख सकते हैं, ठीक है। तो अगर गुणांक किसी का ज़्यादा है तो वो भी प्रतिभाग कर सकता है, यहाँ पे लिखा गया है साहब। इंग्लिश जनरल फीमेल में seventy seven seventy seven point six और इंग्लिश जर्नल जर्नल में बॉयज़ में सेवेंटी सेवन गई हुई है। और अगर बात की जाए यहाँ पे तो seventy seven seventy seven point zero five तक गई है, zero seventy seven point five से लेके seventy seven point zero five तक, ठीक है। और यहाँ पे सेवेंटी सेवन पॉइंट ज़ीरो एक कैंडिडेट का है, ये भी इंग्लिश वाले हैं। इंग्लिश एससी फीमेल में सेवेंटी फोर और सेवेंटी टू और यहाँ पे देख सकते हैं सेवेंटी थ्री तक गई हुई है, सेवेंटी थ्री यहाँ पे लास्ट कैंडिडेट का देख सकते हैं आप, ठीक है। और यहाँ पे इस लिस्ट में जर्नल जर्नल यानी जर्नल सब्जेक्ट के लिए एसएसटी, जर्नल का मतलब एसएसटी सब्जेक्ट के लिए जर्नल में फीमेल में यहाँ पे सेवेंटी नाइन स्टार्टिंग है और सेवेंटी सिक्स पॉइंट सेवन पे एंड हो रखी है। और इसी लिस्ट की बात की जाए तो एसएसटी में तो यहाँ पे seventy six point five four तक मेरिट गई हुई है, ठीक है, गुणांक। तो अगर D.El.Ed वाले कैंडिडेट की बात की जाए तो यहाँ पे seventy five point seven six इस लिस्ट में तो और यहाँ पे सेवेंटी सिक्स पॉइंट फाइव, तो टोटल मिला करके जो लास्ट मेरिट आई हुई है वो seventy five point seven six में आई हुई है जर्नल यानी एसएसटी वाले में, ठीक है। तो जर्नल यानी एसएसटी में जनरल कैटेगरी में यहाँ पे फिर से एक कैंडिडेट का है seventy seven point four nine और यहाँ पे देख सकते हैं जो लास्ट गया है इस लिस्ट में सेवेंटी एट पॉइंट फोर और यहाँ पे बात की जाए तो सेवेंटी सेवन seventy eight point four seven गई हुई है। और इस लिस्ट की बात करूँ तो यहाँ पे seventy seven point one six गई हुई है। और इसी सब्जेक्ट में जिसकी मैं बात कर रहा हूँ एसएसटी की, तो seventy seven point zero one में मेरिट गई हुई है, ठीक है। तो जनरल कैटेगरी के लिए है, द्विवर्षीय डिप्लोमा वालों के लिए। तो यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे सेवेंटी सिक्स पॉइंट नाइन और सेवेंटी सिक्स पॉइंट फोर तक मेरिट डाउन गई हुई है। और जनरल अगर मैं S S T general ex soldier यानी आर्मी वालों की बात करूँ तो सेवेंटी वन और सेवेंटी सिक्सटी थ्री तक मेरिट डाउन हो रखी है। और जनरल पीएच की बात करें करी जाए तो सेवेंटी वन और जनरल सब्जेक्ट में ही एससी फीमेल की बात की जाए तो यहाँ पे देख सकते हैं एससी फीमेल में मेरिट डाउन हो रखी है सेवेंटी टू से सिक्सटी नाइन तक, ठीक है। और जनरल सब्जेक्ट में जनरल एससी के जनरल मतलब एससी कैटेगरी में जनरल मतलब बॉयज़ के लिए सेवेंटी फोर से डाउन हो रखी है सेवेंटी टू तक, ठीक है। और वहीं पे बात की जाए इसी सब्जेक्ट में तो यहाँ पे सेवेंटी तक डाउन हो रखी है, सेवेंटी फोर से लेके सेवेंटी टू तक डाउन हो रखी है मेरिट। और इसमें सेवेंटी तक मैंने बात की, सेवेंटी फोर से लेके सेवेंटी तक, तो यहाँ पे देख सकते हैं लास्ट जो कैंडिडेट का हुआ है seventy point five four five nine तक। और जनरल ओबीसी फीमेल की अगर बात करूँ तो सेवेंटी सिक्स और जनरल ओबीसी यानी जनरल का मतलब यहाँ पे जनरल सब्जेक्ट से है एसएसटी से, तो एसएसटी में जनरल ओबी जनरल मतलब बॉयज़, एक जनरल का एसएसटी सब्जेक्ट होगा, दूसरा जनरल बॉयज़ और ओबीसी का मतलब अदर बैकवर्ड, तो यहाँ पे सेवेंटी सिक्स गई हुई है, ठीक है। तो इस पर कंफ्यूज होने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो seventy five, seventy five, seventy five, seventy five गई हुई है, seventy five point five six तक गई हुई है, ठीक है, लास्ट मेरिट। तो जनरल यानी एसएसटी और बॉय, जनरल का मतलब बॉयज़ और एसटी कैटेगरी में, तो यहाँ पे बात की जाए तो एक कैंडिडेट है सेवेंटी फोर गई हुई है, ठीक है। तो अगला जो है जनरल यानी एसएसटी एसटी कैटेगरी में फीमेल के लिए सेवेंटी वन गई है, सेवेंटी वन पॉइंट फोर। तो थैंक यू गाइज, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बने रहिए ऐसी वीडियोज़ के लिए चैनल के साथ। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें ताकि हमारा हौसला बढ़े, आप ऐसा लगे कि आप लोग हमें कॉम्प्लीमेंट दे रहे हैं। तो इस, इस वीडियो का लिंक जो है मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा आपको, इस PDF का लिंक प्रोवाइड करा दूंगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो आप चाहें तो वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। Thank you guys, bye bye, take care.